नमस्कार दोस्तों, स्वागत है नए वीडियो में। और आज हम बात करने वाले हैं जब सेकंड हाउस का lord 7th house में होगा तो ये किस प्रकार के परिणाम देगा। तो यहाँ हम इस वीडियो में बात करेंगे मेष लगन से लेकर कन्या लगन तक। उससे पहले एक जनरल प्रेडिक्शन क्या होती है जब सेकंड हाउस का lord सेवन्थ में होता है वो जान लेते हैं। देखिए, सेकंड हाउस को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं पहले वाले वीडियोज में भी। तो सेकंड हाउस को हम देखते हैं धन के लिए। इसके अलावा ये हमारी वाणी का स्थान है, हमारी फैमिली का स्थान है। सेकंड हाउस हमारी भोजन संबंधी आदतों को भी बताता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें सेकंड हाउस से देखी जाती हैं। अब 7th house की अगर बात करें तो 7th house हमारे लाइफ पार्टनर का होता है। हमारे जो भी फिजिकल रिलेशनशिप या बिजनेस संबंधी जितने भी रिलेशनशिप हैं उनका होता है, बिजनेस का होता है। इसके अलावा हमारा एकदम ऑपोजिट भाव यानी कि लगन का एकदम ऑपोजिट भाव होता है, जिससे ये जो है पब्लिक को दिखाता है। यानी लगन में तो हम आते हैं, लगन के बाद ये जस्ट ऑपोजिट यानी ये जनता का भाव है, पब्लिक का भाव है। तो यहाँ पर विशेष रूप से बिजनेस और लाइफ पार्टनर को हम देखते हैं। अब बात करें अगर सेकेंड हाउस का lord 7th house में होने से किस प्रकार के रिजल्ट देगा, तो उसके लिए यहाँ पर अगर जिसका भी सेकंड का lord सेवन्थ में है तो ऐसे जातक की पत्नी बहुत बुद्धिमान होगी, धनवान होगी। इसके साथ ही जीवन में ऐशो आराम चाहने वाली होगी। अगर सेकंड हाउस का lord बेनिफिक प्लेनेट है यानी सात्विक ग्रह है, अच्छा ग्रह है, तो ये सब होगा। अगर क्रूर ग्रह हो तो संतान संबंधी समस्या हो सकती है। ऐसा जातक लाइफ में धन, ऐशो आराम, सभी प्रकार के आनंद, ये सब शादी के बाद प्राप्त कर सकता है। ऐसा जातक और उसका जो पार्टनर है बहुत ज़्यादा नैतिकता के पथ पर चलने वाले नहीं होंगे। ऐसा जातक अपने लाइफ पार्टनर द्वारा धन प्राप्त करता है शादी के बाद। ऐसा जातक लिटिगेशन में भी सक्सेस हो सकता है, विदेश से धन कमा सकता है। अगर सेवन्थ का lord 7th house और उसका लॉर्ड स्ट्रोंग है तो ऐसा जातक डॉक्टर भी बन सकता है। ऐसे जातक को स्त्रियों से बहुत लाभ होता है जीवन में। ऐसे जातक की संतान खुद के दम पर लाइफ में आगे बढ़ती है। अगर सेकंड हाउस का lord स्ट्रोंग हो तो खुद के दम पर जो है जातक काफी सारी चीजें यहाँ पर जो है कर सकता है बिजनेस में। विशेषकर जातक की दूसरी जो संतान है उसकी आयु भी लंबी होती है। ऐसा होने से सेकंड हाउस का lord जातक के लिए मार्क भी होता है कई बार।
तो इसकी वजह से भी यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें देखी जाती हैं। तो देखिए यहाँ पर अब मेष लगन के लिए अगर बात करें तो मेष लगन के लिए सेकंड के lord है शुक्र, और शुक्र जब सप्तम में यहाँ आएंगे तो सप्तम के lord भी हैं ये, तो ये काफ़ी अच्छा करेंगे यहाँ पर। और एक तो मैरिड लाइफ काफ़ी अच्छी होगी, बिजनेस भी बहुत अच्छा होगा। और ऐसे जातक का बिजनेस कोई शुक्र जिन चीज़ों को डिनोट करता है, ब्यूटी वगैरह, सौंदर्य प्रसाधन सामग्री इससे जुड़ा हुआ कोई बिजनेस, जैसे ब्यूटी पार्लर या फिर जो लेटेस्ट फैशन है मार्केट में, रेडीमेड कपड़ों का शॉप वगैरह, ऐसा कुछ, ये सारी चीज़ें शुक्र यहाँ से बिजनेस दिखा सकता है। इसके अलावा मैरिड लाइफ तो काफ़ी अच्छी होगी होगी, जातक का जो अपीयरेंस है पब्लिक में वो भी काफ़ी अच्छा होगा और लोग उसको बहुत ज़्यादा पसंद भी करेंगे। शुक्र के यहाँ होने से इनकी जो वाइफ है, इनका जो लाइफ पार्टनर है वो भी काफ़ी अच्छा होगा और इनको लाइफ पार्टनर से धन के जो है धन मिलने के संकेत भी काफ़ी अच्छे इस प्रकार से बनेंगे। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं अब वृषभ लगन के लिए। वृषभ लगन के लिए सेकंड का lord बुध है, जो कि बुध आ जाता है यहाँ पर वृश्चिक राशि में। तो वृश्चिक राशि एक मंगल की राशि है। वृश्चिक राशि जो है वो काफ़ी एक तरह से ये मान लीजिए कि ये कालपुरुष की कुंडली में 8th house है। तो 8th house है ये अननोन चीज़ों का, यानी हम जान नहीं सकते, रहस्यमयी चीज़ों का है। और यहाँ पर बुध आ जाते हैं तो आपको कोई ऐसा बिजनेस दे सकते हैं जो रहस्यों से भरा हो, यानी कोई भी ऐसा फील्ड जिसमें बिल्कुल रहस्य हो और उनसे संबंधित आपको नॉलेज हो और वो आप पब्लिक के साथ शेयर करें किसी भी माध्यम से और उससे आप पैसे अर्न करें। इसके अलावा ये बिजनेस में काफ़ी अच्छा है यहाँ पर बुध का होना। आपको लाइफ पार्टनर के द्वारा भी काफ़ी लाभ होगा। बुध के यहाँ होने से आपका लाइफ पार्टनर काफ़ी अच्छा होगा बोलने में, यानी उसकी जो स्पीकिंग स्किल्स हैं काफ़ी अच्छी होंगी। इसके साथ ही साथ बुध के यहाँ होने से आपको जो है आप खुद भी थोड़ा सा बोलने में आपकी जो है क्षमता काफ़ी अच्छी होगी बोलने की, और पब्लिक के साथ आपका जो कम्युनिकेशन वो बहुत ज़बरदस्त रहेगा बुध के यहाँ होने से। साथ ही बुध यहाँ पर आपको बिजनेस में भी बड़ी सक्सेस देता रहेगा। तो अब हम चलते हैं अगले लगन की ओर और देखते हैं मिथुन लगन के लिए। मिथुन लगन के लिए 2nd house का lord है चंद्रमा, और चंद्रमा जब 7th में आ जाता है तो यहाँ ये आता है धनु राशि में। धनु राशि दर्शाती है स्पिरिचुअल नॉलेज को, काफ़ी स्पिरिचुअल है और ये धर्म से जुड़ी हुई राशि है। तो ऐसे जो लोग हैं धनु वाले वो एक बिल्कुल टारगेटेड रहते हैं बिल्कुल। तो यहाँ चंद्रमा का आना यहाँ पर लाइफ पार्टनर की तरफ से काफ़ी लाभ दिखाता है। लाइफ पार्टनर जो है वो जातक के प्रति काफ़ी ज़्यादा इमोशनल भी होगा और काफ़ी सारा जो है यहाँ से धन मिलने के आपको चांसेस दिखाता है। इसके अलावा आपका लाइफ पार्टनर काफ़ी सुंदर भी होगा। अब जब मेष लगन के लिए हम बात कर रहे थे उस कंडीशन में भी काफ़ी अच्छा लाइफ पार्टनर होगा दिखने में, तो चंद्रमा के यहाँ होने से भी ऐसी ही कंडीशन बनेगी। अब आगे चलते हैं और देखते हैं कर्क लगन के लिए। कर्क लगन के लिए सेकंड हाउस का लॉर्ड है सूर्य। सूर्य का 7th house में आना, ये मकर राशि में आ जाते हैं सूर्य, तो शनि की राशि है तो यहाँ पर जो है राजा आ जाते हैं। और मकर राशि आपको पता है थोड़ी सी जो है एक प्रोहिबिशन को दर्शाती है, एक लिमिटेशन को दर्शाती है। तो राजा जैसा प्लेनेट यानी सूर्य जैसा प्लेनेट जब यहाँ आ जाता है तो ये यहाँ पर इतना अच्छा फील नहीं करेगा और ये आपको, हालांकि आप खुद के लिए काफ़ी अच्छा है बट आपकी लाइफ पार्टनर के लिए और आपकी मैरिड लाइफ के लिए ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं करेगा यहाँ पर। बाकी आपकी जो पर्सनैलिटी है, आपका जो अपीयरेंस है पब्लिक में वो काफ़ी अच्छा होगा, आपका मान सम्मान भी काफ़ी अच्छा होगा। हालांकि आपको पब्लिक से और आपके लाइफ पार्टनर से धन काफ़ी अच्छा मिलेगा। साथ ही आपके लाइफ पार्टनर को सरकार से सहयोग अच्छा यहाँ पर मिलता रहेगा। आगे अगर बात करें तो हम बात कर लेते हैं सिंह लगन के लिए। सिंह लगन के लिए सेकंड के lord हैं बुध। बुध यहाँ पर आ जाते हैं कुंभ राशि में। कुंभ राशि में यहाँ पर बुध जब आते हैं तो एक जो कंडीशन अभी बन रही थी वृषभ लगन के लिए उसी प्रकार की लगभग कंडीशन बन रही है। और बुध यहाँ पर आने से बिजनेस में काफ़ी अच्छा करेंगे। लाइफ पार्टनर काफ़ी बातूनी हो सकता है, आप खुद भी काफ़ी ज़्यादा बातूनी हो सकते हैं और दोनों में यानी आप में और आपका जो लाइफ पार्टनर है उसमें काफ़ी बार तर्क वितर्क आर्गुमेंट्स होते रहते होंगे। बुध यहाँ बिजनेस में तो आपको लाभ देगा ही देगा, साथ ही साथ ये आपको लाइफ पार्टनर से भी लाभ करवाएगा। बुध के यहाँ होने से आपका लाइफ पार्टनर अपीयरेंस में काफ़ी अच्छा होगा, बिल्कुल यंग होगा। आपका जो कम्युनिकेशन है पब्लिक के साथ वो भी काफ़ी अच्छा होगा बुध के यहाँ होने से। आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं कन्या लगन के लिए। कन्या लगन के लिए सेकंड हाउस का lord है शुक्र और शुक्र सप्तम में आ जाता है तो शुक्र सप्तम में आकर यहाँ उच्च का हो जाता है। उच्च का होने से आपका लाइफ पार्टनर हर प्रकार की सुख सुविधा वाला होगा और अगर वो है नहीं तो वो चाहेगा जरूर कि उसको हर प्रकार की जीवन में ऐसो आराम मिले, हर प्रकार की उसको सुख सुविधा मिले। शुक्र का यहाँ उच्च होना आपके लिए काफी अच्छा है। पब्लिक में आप कोई जो है ऐसा बिजनेस चला सकते हैं पब्लिकली जो बहुत शुक्र से रिलेटेड हो, या फिर आपका जो अपीयरेंस है, आपका जो पब्लिक में एक आपकी जो इमेज है वो काफ़ी अच्छी होगी शुक्र के यहाँ होने से, और हर कोई आपको चाहेगा। आपका लाइफ पार्टनर बहुत ही सुंदर होगा और वो जो है किसी भी प्रकार से शुक्र से रिलेटेड जो कार्य हैं उनमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व भी होगा। इसके अलावा शुक्र यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा करेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे, मैरिड लाइफ काफ़ी अच्छी रहेगी, बिजनेस भी काफ़ी अच्छा रहेगा और आपकी कहीं ना कहीं पर्सनैलिटी जो है वो उसको भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर शुक्र लेकर जाएंगे आगे तक आपको, यानी काफ़ी यंग आपको बनाएंगे और आप लेट एज तक यानी आगे तक अपने जीवन में काफ़ी अच्छा जो है पर्सनैलिटी रखेंगे। ये आपको शादी के बाद लाइफ पार्टनर की तरफ से हर प्रकार की सुख सुविधा और ऐशो आराम दिलाएगा यहाँ पर शुक्र का होना। तो इस वीडियो में हमने जो है बात की है सेकंड हाउस का लॉर्ड जब सेवंथ में होगा तो किस प्रकार के परिणाम देगा, मेष लगन से कन्या लगन तक। आगे वाले वीडियो में हम तुला लगन से आगे के लिए बात करेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें।